क्योंकि आपने महाभारत, रामायण और इन सभी शास्त्रों की बात की और हम इनकी बातें कर रहे हैं।
क्या मैं कुछ कह सकता हूँ?
जी।
देखिए, हमें यह समझना होगा कि शास्त्र क्या है।
And what is a very uh, organic way of writing our history.
हमारे शास्त्र और इतिहास बहुत ही जीवंत तरीके से लिखे गए थे। एक महाकाव्य एक जीवंत रूप में लिखा गया इतिहास है, ताकि ये आपके लिए हर समय मददगार हो। देखिए, आधुनिक तरीका इतिहास लिखने का, पश्चिमी तरीका ऐसा है, एक राजा आया, उसने इतने लोगों को मारा, उसने ये किया, वो किया और मर गया। फिर अगला आया, उसने ये किया, वो किया और मर गया। इसका आप क्या करेंगे? मेरा मतलब हज़ार साल पहले कोई ज़िंदा था या मर गया था, इससे आपको क्या फ़र्क पड़ता है? पर जब आप रामायण, महाभारत पढ़ते हैं तो ये जीवंत कहानियाँ हैं ताकि आप आज भी इनसे संबंध बना सकें। तो ये वाकई अतीत से सीखना हुआ,
Because the basis of being human is just this, that we can
क्योंकि इंसान होने का आधार सिर्फ़ ये है कि हम दूसरों के अनुभव से सीख सकते हैं। हमारे साथ बकवास होनी ज़रूरी नहीं है। किसी के साथ कुछ होता देखकर हम सीख सकते हैं। शायद वो पाँच हज़ार साल पहले हुआ हो, तब भी उनका जीवन देखकर हम अपना जीवन ठीक कर सकते हैं। इसलिए बहुत ही जीवंत तरीके से लिखे गए इतिहास को शास्त्र नहीं माना जाना चाहिए। महाभारत या रामायण शास्त्रों जैसे नहीं हैं, वो सिर्फ़ कहानियाँ हैं। इस तरह से लिखा गया इतिहास जो हमेशा लोगों के जीवन में मददगार बना रहेगा।
बिल्कुल सही है, मैं यही कह रही हूँ। महाभारत और रामायण का हमारे समाज से बहुत बड़ा संबंध है और जब आप रामायण को देखते हैं तो सीता के साथ जैसा व्यवहार किया गया था, महिलाओं के ऐसे उदाहरण देखकर पुरुष उनके साथ वैसा ही व्यवहार करना चाहते हैं। इससे निश्चित रूप से भारतीय पुरुषों के मन पर असर हुआ है, इस बारे में कोई शक नहीं है, क्योंकि आपने कहा था कि ये चीज़ें हम अतीत से सीखते हैं और हमने उन पर नाटक बनाए हैं, उन्हें बहुत अच्छे से प्रस्तुत किया है, बड़े बूढ़े कविताएँ सुनाते हैं, रोज़ाना ये कहानियाँ सुनाई जाती है। तो मेरा आपसे प्रश्न है, जब आप इन चीज़ों से सीखते हैं, जब आप पीढ़ियों तक रामायण, महाभारत और ऐसी कहानियों से सीख रहे होते हैं, तो हम कैसे उम्मीद करें कि आज के भारतीय पुरुष अपनी पत्नी के साथ ऐसा व्यवहार नहीं करेंगे जैसा सीता के साथ हुआ था या द्रौपदी के साथ हुआ था? मेरा मतलब है, इस पीढ़ी के लिए हम वाकई समझना चाहते हैं कि हम कैसे इन चीज़ों को भुलाएँ जो हमने अपने जीवन में सीखी हैं और एक नई शुरुआत कैसे करें ताकि एक महिला को एक व्यक्ति के रूप में, एक जीवित इंसान के रूप में सम्मान मिले। हम अपने बच्चों को ये कैसे सिखाएँ? यही मैं सीखना चाहती हूँ।
मैं महिलाओं से पूछता हूँ, क्या वो खुद के साथ सीता जैसा बर्ताव किया जाना पसंद करेंगी? मैं आपको समझाता हूँ। मान लीजिए मान लीजिए कि आप उत्तर प्रदेश में रहती हैं।
आज नहीं, पाँच हज़ार साल पहले, और एक आदमी ने श्रीलंका से आकर आपका अपहरण कर लिया। क्या आप एक ऐसे शख्स को पसंद करेंगी जो आपको खोजने के लिए श्रीलंका जाएगा या वहीं किसी दूसरे से शादी कर लेगा, क्योंकि वो राजा था? मैं आपसे मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि आप जीवन में कैसा आदमी चाहती हैं? वो आदमी पैदल श्रीलंका गया, लड़ाई लड़ी, पूरा शहर जला दिया अपनी पत्नी को वापस लाने के लिए। ये छोटी बात नहीं है।
पर उन्होंने अपनी पत्नी की अग्नि परीक्षा ली, उन्हें अपनी पत्नी पर भरोसा नहीं था।
देखिए, हम शब्दों को गलत समझ रहे हैं। अग्नि परीक्षा का मतलब ये नहीं है कि उन्हें आग में जाना था। इसका मतलब है कि कोई परीक्षा ज़रूरी थी, क्योंकि वो राजा हैं, हर कोई उन्हें एक आदर्श के रूप में देखता है। वो कैसे व्यवहार करते हैं, क्या करते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि पूरे देश का जीवन उन पर निर्भर है। आज यही सबसे बड़ी समस्या है इस देश में। ये धृतराष्ट्र सिंड्रोम है, तब से लेकर अब तक, ठीक है? तो वो उन दिनों में एक मिसाल कायम कर रहे थे। वो गर्भवती थीं, फिर भी मतलब है कि उनके बेटे पेट में हैं। राजा के लिए बेटे महत्वपूर्ण होते हैं क्योंकि ये एक साम्राज्य है, पर फिर भी वो उन्हें जंगल भेज देते हैं क्योंकि वरना देश में परेशानियाँ होंगी। आप इसे गलत चीज मान रहे हैं। मुझे लगता है कि देश में ऐसे प्रधानमंत्री और नेता होने चाहिए ताकि चाहे जो भी हो जाए, राष्ट्र की भलाई के लिए वो वही करें जो जरूरी है।